करेरा थान शेत्रों के अंतरगर आने वाली सुनारी चौकी के अभेरंट शेत्र से आज सोन चरईयां सुनारी चौकी पुलिस के द्वारा साइयोंक तरूप से रेत से भरे दो ट्रेक्टर पकड़े गए इसके बाद रेत माफियां ने कुछी दूरी पर सुन चरईयां और सुनारी चौकी पुलिस पर हमला कर दोनों ट्रक्टरों को छोड़ा कर ले गए। जानकारी के मुताबिक सुनारी चौकी पुलिस के शेत्र के अंतरगर लगाता रेज से भरे ट्रेक्टर ट्राली और डंपर बड़े इस्तर से रेत उत्खनन और रेत का परिवान कर रहे थे। पर पहुंचकर अपने वन रक्षक फतेपुर सतीश जाटफ के आविदन पर पांच लोगों के खिलाफ मामला दर्च किया गया है जिसमें महेंद रपाल, गिरवरपाल, मौनुदुबे, दीपक रजग, प्रतापाल को आरूपी बनाए गया है, इन पर धारा तीन सो उन्या सी तीन सो त्रेपान, एक सो छियासी के साथ, स्टी, स्टी, स्टी आइक्टे के तहत मामला दर्च किया गया है। तो रास्ते में उन्होंने बलपूरवक पांचे लोग आये और बलैरो से और भी बाइक से भी थे वात्यारवद थे और बलपूरवक गाली गलोच स्टाप के साथ करके लड़ाई जगड़ा करके जो आपको बता भी चला होगा और चुड़ा कर वाह कर ले गए और जिसमें हमने उनके विरुद्ध पिवर्ड दर्ज की अपनी और अपने अधिकारियों को से सूचित कराया है साब लोगों नहीं बात की है और हमारे फाइयर दर्जों के लिए नहीं है कितने लोग थे किन इसमें जो थे फैज़र पैचान हुई है वह चार्प लोगों की हुई है एक तो थे आपके मानू भागव जो माहराज के नाम से पράक्षिद्ध है और आपके डीपक रजक है एक दो पाल है एक तो है पाल इसको बगदेरी कही है, और ये चाला के जिसको उने गरतर की है, जिसको उन्वाद्टे पेस करेंगे, ये पूरण जाटब के नाम से है, ये भी बगदेरी कही है, और इनके खिलाप में बैक फ़ायर दर्ज करा लिए और हमारा पुलिस का हमारी लिए बहुत मुलता है? जी, पूपकर है.